आज बनाएंगे हम लोग अंडा पालक कड़ी और रोटी एक तम मुला मुला मने 800 ग्राम आटा लिया है और एक कप पानी को मैंने रख लिया है अब धीरे धीरे उसको यूज करेंगे वो नहीं कि एक कप होला तो आप एक कप डाल दीजे बस इस तरह थोड़ा थोड़ा डालत आते जाएं ताकि एक दूसरे के साथ आटा गुंज अई नहीं कि बहुत ज्यादा आपको मेहनत नहीं करा इस तरह से आटा को स्रीप मिला देना है और इसको ढखके आधा गंटा तक आप इसको रेस्ट करने दीजे देखें बहुत ही अच्छा रोटी बनेगा इसका बहुत हाड भी नहीं उथना है इसको इधर मैंने पालक जिंजर गार्ली टमाटर हरा मिर्च और मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता लिया है पालक एक केजी के करीब में है अब हम लोग इसको टमाटर पालक को अच्छे तरह दो लेंगे कम दो-तीन पाने से वास कर लेंगे अब मैंने पानी गरम होने डाल दिया है अब इसमे हम लोग पालक टमाटर हरी मिर्च को डाल करके उबाल लेंगे इसमें थोड़ा समय धनियापता भी डालाया। देखे यह उबल गया है अब इसको लोग एक परतन में निकाल लेंगे और उसे ठंडा होने देंगे। इधर मैंने एक प्याज को बारिक काट लिया है देखे ठंडा हो गिया है अब इसको मिक्सी में डाल करके चला लेंगे एकटम बारिक इसका प्यूरी बनाएंगे अब सरस्तु तेल डालेंगे इसमें मैंने अंडा को boil करके छेल लिए अभी तीन अंडा का use करेंगे हम अब इस थरसे अंडा को fry करलेंगे, कट करके अंडा को fry करलेंगे और इसको fry करके निकाल लेंगे हम अभी तीन ही अंडा को फ्राइ कर रहे हैं क्योंकि अभी खाने के लिए रेड़ी नहीं है और जैसे कि आप पालक का करी पना लीजे असके वाद जैसे जैसे आपको जरूरत हो अंडा आप डाल सकते हैं ज्यादा दिरतक अंडा मतलब कि तलके नहीं रखना चाहिए आदमी क अब तेज पाल अब इसमें मैंने पच फोरन लान मिर्च पॉर्डर तेज पाल और इसमें मैंने थोड़ा सा हींट डाला है अब इसमें जिंजर गार्लिक को जो क्रस करके डाल ले थे गार्लिक मैंने वही आठ दस कलिया गार्लिक का और जिंजर का मैंने फाफ इंच लिया है एक प्याज को में निपारिक काटा था उसे डाल करके अच्छे से भूलनेंगे हलका पिंक होने तर अम मसाला में है सब्जी मसाला नमक टर्मडिक पॉडर और गरम मसाला अब सबको डाल देंगे और इस तरह से चलाते जाएंगे थोड़ा सा पानी आट कर देंगे ताकि मसाला जले नहीं और इसको इस तरह से भूनते जाएंगे देखे बुना रहा है कितना अच्छा से भुना रहा है अब यह अच्छे से भुना गया अब इसमें जो है पालक का प्योरी जो बना के रखे थे इसमें एड कर देंगे और इसको अच्छे से बोनेगे बहँती टेस्टी लगता है ये अंडा पालक करी खाने में देखे तेल इसका उपर आ गया अब उसका जो मसर जार में था उसे भी मैंने धो के डाल दिया है अब इसको अच्छे से चला लेंगे और इसको ना दो-तीन मिनट के लिए ढग देंगे अब मैं देखिए धकन को हटा दिया कितना अच्छा रेडी हो गया अब इसमें गरम मसाला हम लोग अट किये हैं और अंडा इस तरह से आप बनाके रख लीजेगा तो फिर माले अंडा अपना देते जाए और खाते जाए या आप एक साथ अंडा डालके भी रख सकती है कितना टेस्टी बनाया बहुत यम्मी लगता है खाने में इस तरह से सर कीजिए बॉल में अंडा कड़ी हेल्दी भी हो गया अंडा यह के लिए अच्छा है और पालक भी हेल्द के लिए बहुत ही अच्छा है और इसमें ज्जादा तेल मसाला भी नहीं लगता खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है इस तरह से आप भी अंडा कड़ी बनाने का बनाईए बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको खाने में कि देखें कितना अच्छा बनाया इसका ग्रेवी इदम क्रीमी क्रीमी जैसा अब मेरा अंडा कड़ी तयार हो गया अब इसको थोड़ा सा हम कट करके भी आपको दिखाते हैं देखिए इत्तम अच्छा लग रहा ना अब हम लोग रोटी का त्यारी करेंगे इसके साथ आटा गुंदावा मेरा हो गया है एक खंटक से उपर ही हो गया है अब इसमें हलका सा पानी डालेंगे देखिए कितना सॉप्ट है बहुत ज्यादा गीला भी कर देंगे तो आपको रोटी पेलने में नहीं पनेगा थोड़ा सा पानी डाल करके इस तरह से गुंद लेंगे यह तुरत ही गुंदा जाएगा ज्यादा नहीं पांच-छे बार इस तरह से करना है अब यह रोटी बनने के लिए एक तब आटा प चोटा चोटा गोली काट लिया उधर मैंने तावा को भी गरम होने के लिए डाल दिए देखिए और इस तरह से बेलते जाएंगे रोटी गोल हो ऐसा कोई बात नहीं है रोटी आपका जैसे भी बिलाए ठीक है पस तावा को आप चेक करके दीजिए हाथ से इस तरह से चेक कर लिए ताकि आपके हाथ में गरम लग रहा है तो इसका मतलब तावा पूरा हिट है देखिए रोटी बनके मेरा तयार हो गया कितना फूला फूला हुआ और बहुत ही सॉप्ट अब इस तरह दूसरा रोटी को में लोग पनाएंगे रोटी मैंने डाला और तुरत मैंने फिर पलट दिया उधर भी मेरा रोटी पक चुका है इस तरह से उधर पका हुआ नहीं इस तरह से डाले देखिए एक्टम फूला फूला रोटी होगा एक्टम सॉप्ट मैं आपको तोड़के भी दिखाते हूं कितना मुलाएं हुआ है अब इस तरह से इसको सर्फ कीजिए और टोटी भी बहुत सॉप्ट है और एक करी भी बहुत ही टेस्टी बनाया है इस तरह से बनाईए और खाईए